हेलो फ्रेंड्स, आपके साथ शेयर कर रही हूँ financial year 2021 assessment year 21-22 TDS return की नई अपडेटेड DUE DATES. जी हाँ, पहले भी मैंने आपके साथ एक वीडियो शेयर की है जहाँ पे क्वार्टर वन की जो DUE DATES हैं उनके बारे में हमने डिस्कस किया था, क्वार्टर वन की DUE DATES कब तक एक्सटेंड हुई हैं। इस वीडियो में हम क्वार्टर वन, टू, थ्री, फोर चारों क्वार्टर्स के बारे में बात करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट है ये चार्ट, इसको आप स्क्रीनशॉट भी लेकर के रख सकते हैं। साथ ही हम बात करेंगे कि क्या TDS पेमेंट की डेट में कोई एक्सटेंशन मिली है या नहीं मिली है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को। अपडेट्स के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों, न्यू डेट्स जानने से पहले आपको मैं ये नोटिफिकेशन याद दिला दूँ। नोटिफिकेशन नंबर 35 जो कि 24 जून को इशू की गई थी, इसी नोटिफिकेशन का रेफरेंस लेते हुए मैंने ये नया चार्ट अपडेट किया है। तो क्या रहेंगी हमारे लिए क्वार्टर वन, टू, थ्री एंड फोर की DUE DATES? तो दोस्तों, क्वार्टर वन जो कि एंड हो रहा है 30 जून 2020 को, उसकी ड्यू डेट एक्सटेंड है 31 मार्च 2021 तक। जी हाँ, क्यों ये 31 मार्च 2021 तक एक्सटेंड लिखी है मैंने, इसके लिए नोटिफिकेशन नंबर 35 को रेफ़र किया है, जिसमें कि कहा गया है कि 31 दिसंबर 2020 तक जो भी डेट्स हैं वो सभी एक्सटेंड हो गई हैं 31 मार्च 2021 तक। चलिए एक बार मैं आपको ये दिखा रही हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख पाएंगे कि जो एक पहले ऑर्डिनेंस आया था, उस ऑर्डिनेंस के अंदर जो डेट्स हैं एक्सटेंड की गई थी, अब उसी ऑर्डिनेंस के अंदर कुछ चेंजेस किए गए इस नोटिफिकेशन के द्वारा। तो इस नोटिफिकेशन का मैंने रेफरेंस यहाँ पे लिया है। हालांकि इस नोटिफिकेशन का रेफरेंस मैंने डिटेल में आपके साथ एक वीडियो में भी डिस्कस किया है। तो इस नोटिफिकेशन के रेफरेंस से जो क्वार्टर वन की डेट है वो एक्सटेंड हो गई है 31 मार्च 2021 तक। सिमिलरली 31 दिसंबर 2020 तक की डेट्स की अगर हमने बात की तो क्वार्टर टू जो है 30 सितंबर 2020, ये डेट भी आपकी 31 दिसंबर 2020 तक आ रही है, तो ये डेट भी एक्सटेंड हो गई है। यानी कि सेकंड क्वार्टर जो हमारा एंड होता है तीस तीस सितंबर 2020 को, उसकी डेट भी आपकी एक्सटेंड हो गई है 31 मार्च 2021 तक। तो दोनों आपको डेट्स पता लग गई है, क्वार्टर वन और क्वार्टर टू की नई एक्सटेंडेड डेट्स क्या रहेंगी, 31 मार्च 2021। बात करेंगे थर्ड क्वार्टर की, तो थर्ड क्वार्टर के लिए ये एक्सटेंशन नहीं दी जाएगी। थर्ड क्वार्टर जो हमारा एंड होता है 31 दिसंबर 2020 को, उसके लिए हमारी ड्यू डेट रहेगी 31 जनवरी 2021। नाउ लास्ट जो हमारा फोर्थ क्वार्टर है 31 मार्च 2021 को जो एंड होता है, उसकी ड्यू डेट रहेगी 31 मई 2021। तो बेसिकली हमने चारों क्वार्टर की जो डेट्स हैं वो यहाँ पे देख ली है, जिनमें से क्वार्टर वन और क्वार्टर टू की जो डेट है वो एक्सटेंड हो गई है। क्वार्टर थ्री की डेट में अभी तक कोई एक्सटेंशन नहीं है और क्वार्टर फोर के लिए भी हमारी जो डेट है वो 31 मई 2021 ही है। इसके लिए जो नोटिफिकेशन मैंने रेफ़र करी है वो भी मैंने आपको यहाँ पे दिखा दी है।
ये नोटिफिकेशन नंबर 35 जिसमें कहा गया है कि कोई भी पीरियड जो आपका 30 दिसंबर 2020 तक एंड हो रहा है वो सभी डेट्स एक्सटेंड कर दी गई हैं। इकतीस दिसंबर सॉरी तक एंड हो रहा है, वो डेट एक्सटेंड कर दी गई है इकतीस मार्च 2021 तक। तो इस नोटिफिकेशन का रेफरेंस लेकर के मैंने आपके साथ ये डेट्स शेयर की हैं। अब बात आती है TDS पेमेंट की। तो दोस्तों TDS पेमेंट की डेट्स में कोई एक्सटेंशन नहीं दी गई है। सेवन्थ ऑफ नेक्स्ट मंथ ही आपको अपना TDS डिपॉजिट कराना है। अगर आप टाइमली अपना TDS डिपॉजिट नहीं कराते हैं तो कितना इंटरेस्ट आपको पे करना पड़ सकता है, उससे रिलेटेड वीडियो मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पर अपलोड कर दी है। अगर आपने वो वीडियो मिस कर दी है तो आप मुझे बता दीजिएगा, इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं उसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, आप वो वीडियो भी ज़रूर देख लीजिएगा। तो बेसिकली हमने यहाँ पे TDS रिटर्न्स और TDS पेमेंट दोनों के बारे में बात की है। आई होप ये वीडियो आपके लिए होगी important. Thank you for watching.